सुबह का मन्ना सात दिसंबर दो हज़ार बीस, वाटिका में बने रहें। और यहोवा परमेश्वर ने पूर्व की और अदन देश में एक वाटिका लगाई और जहां आदम को जिसे उसने रचा था रख दिया। उत्पत्ति दो अध्याय का आठ वचन। परमेश्वर ने मनुष्य को आराम और प्रसन्नतापूर्ण विशेष स्थान दिया था। अदन का अर्थ है प्रसन्नता, और उसके अंदर जो वाटिका दी थी वह उसकी प्रसन्नता थी और अधिक बढ़ती थी। जे कलीसिया की छाया है। जब हम नया जन्म लेते हैं और जल और आत्मा से जन्म लेते हैं तो परमेश्वर हमें कलीसिया में रखता है। इससे हमें प्रसन्नता होती है और परमेश्वर भी हमसे प्रसन्न होता है। आदम को जिसने उसने रचा था, परमेश्वर कलीसिया में उन लोगों को रखता है जिनके अंदर कुछ वह निर्माण का काम करता है। पुराने स्वभाव में परिवर्तन, ईश्वरीय स्वभाव का निर्माण, क्योंकि हम उसके बनाए हुए हैं और मसीह यीशु में उन भले कामों के लिए सिरजे गए। इफिसियों दो अध्याय का दस वचन। परमेश्वर ने मनुष्य के लिए अदन में वाटिका लगाई कि उसे भोजन, मकान और सुरक्षा दी और उसकी सारी आवश्यकताओं को पूरा करी। इसी प्रकार परमेश्वर ने मनुष्य को कलीसिया में इसलिए रखा कि उसे आत्मिक भोजन दी, परम प्रधान के गुप्त स्थान में शरण दी, अंधकार की शक्तियों से सुरक्षा दी और उसकी सारी आत्मिक आवश्यकताओं को पूरी करी। मनुष्य ने पाप किया और उसे वाटिका से बाहर निकाल दिया गया और उसके प्रसन्नतापूर्ण जीवन का उसने अंत हो गया। परमेश्वर ने हमें रखे हुए वाटिका में हम बने रहे। कुम्हार के हाथों की मिट्टी के समान हम उसकी इच्छा के अनुसार डाले जाने के लिए अपने आप को उसके हाथों में समर्पण करें। हमारे प्रेमी परमेश्वर हमारी सभी आवश्यकताओं की पूर्ति करने का प्रबंध किया है। परमेश्वर ने हमें जिस स्थान में रखा है उसमें हम बने रहें और अपने जीवन को पाप और संसारिकता से मुक्त रखें। सुबह का मन्ना। God bless you.